Welcome to presentation. आज के टॉपिक में हम एडवांस जावा में जेएसपी के कुछ एक्शन टैग्स, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टैग है पैरम टैग के बारे में पढ़ेंगे। पैरम के जैसे नेम से ही शो हो रहा है कि इसे हम पैरामीटर टैग भी कह सकते हैं। मीन्स जब भी हमें जेएसपी पेज में अपनी पैरामीटर्स को पास करना होता है, मीन्स हम अगर नेम देना चाहते हैं और वैल्यूज़ देना चाहते हैं, अपनी आर्गूमेंट्स को आर्गूमेंट्स पास करना चाहते हैं, तो उस टाइम पर हम पैरम टैग को यूज़ करते हैं। चलिए इसके कुछ पॉइंट्स जानते हैं। डेफिनेशन दी गई है हमारे पास, this allows Java programmer to pass a name and value of parameter to dynamic resources. ये टैग हमें अलाउ करता है किसे, जावा प्रोग्रामर्स को, जिसकी हेल्प से जावा प्रोग्रामर्स नेम और वैल्यूज़ पास कर सकते हैं। मीन्स नेम्स और वैल्यूज़ के पैरामीटर्स पास कर सकते हैं किसे, डायनामिक रिसोर्सेज को। While including it in a JSP page or forwarding a request from JSP page to another JSP page. वो इस टैग को कब यूज़ कर सकते हैं? जब हम इसे JSP page पर इंक्लूड कर लेते हैं और फॉरवर्ड टैग को भी यूज़ करते हैं। फॉरवर्ड टैग की हेल्प से हम अपनी रिक्वेस्ट को, जो भी हम डाटा परफॉर्म कर रहे होते हैं, अपना जो ऑपरेशन है, हम डाटा को फॉरवर्ड कर सकते हैं वन JSP page से अनदर JSP page पर। तो उस टाइम पर हम पैरम टैग को यूज़ करते हैं क्या करने के लिए, पैरामीटर्स पास करने के लिए, जैसे नेम और वैल्यूज़। अब हम इसका सिंटैक्स जानते हैं। हम क्या करेंगे, JSP लिखेंगे, then include, then page, equals to signs के अंदर कॉमा लगाकर, commas inverted comma start and close, इसके अंदर हम लिखेंगे टेस्ट डॉट JSP। पहले हम अपनी इंक्लूड करेंगे फाइल, जैसा कि इसकी डेफिनेशन में दिया गया है, while including it in JSP page. Then हम यहाँ पर परम लिखेंगे, परम टैग का नाम, then name लिखेंगे, यूज़र नेम हम एंटर करेंगे क्योंकि हम इसकी हेल्प से नेम दे सकते हैं। Then हम उसकी वैल्यू एंटर करेंगे, जैसे कि इसकी डेफिनेशन में आप देखेंगे, it is use to pass a name and value to parameter. Then हमने वैल्यू दी और इस टैग को क्लोज किया। Then हमने यहाँ पर इंक्लूड टैग को भी क्लोज किया। ये हमारे पास सिंटैक्स है। जब हम इसे फॉरवर्ड टैग के साथ यूज़ करते हैं तो हम कैसे करेंगे, आप लिखेंगे JSP colon forward page, then page का नेम, जिस पेज को आप फॉरवर्ड करना चाहते हैं एक JSP page से नेक्स्ट JSP page पर, then param name, user name, value is equal to value देंगे आप। मीन्स जो बिटवीन लाइन है परम टैग वाली वो सेम है इंक्लूड टैग के लिए और फॉरवर्ड टैग के लिए। Then आप फॉरवर्ड टैग क्लोज करेंगे। ओनली डिफरेंस किस में है, इंक्लूड टैग के अंदर और फॉरवर्ड टैग के अंदर। तो इस तरह से आज के टॉपिक में हमने जाना कि कैसे हम JSP के एक्शन टैग परम टैग को यूज़ कर सकते हैं जब हम इंक्लूड टैग यूज़ करते हैं और फॉरवर्ड टैग यूज़ करते हैं। आज के टॉपिक में इतना ही। Thank you.